नमस्ते दोस्तों, Puchhe Apna Sawal में आप सभी का स्वागत है मेरे यानी कि अंशु कुमार के साथ। दोस्तों, इस कार्यक्रम में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो अगर आपका भी है कोई सवाल तो देर किस बात की, तुरंत फोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। शुक्ला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, इसी के साथ आइए बात करते हैं दिलीप जी से, जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो।
हाँ।
दिलीप जी बात कर रहे हैं?
हाँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी।
सर, आपका सवाल आया था।
जी।
सर, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
जैविक खेती करना चाहते हैं जैसे।
जी।
तो मतलब आपका प्रश्न क्या है?
खरीफ में हम क्या करें?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप जैविक खेती की बात कर रहे हैं
जी जी।
और अगर आपकी मृदा का उर्वरा स्तर उच्च नहीं है तो ऐसी दशा में आपको खरीफ से पहले तो हरी खाद का प्रयोग करना चाहिए, सनई या ढेंचा गलाएं, उसके बाद उसमें धान बोएं, धान की रोपाई करें।
हाँ जी, हाँ जी। जी। हाँ। तो धान का कहाँ से बीज उपलब्ध होगा हमारे को बिना खाद बीज का?
धान ऐसा है कि धान का बीज आप कहीं से भी ले लीजिए, आपको खेती करनी है जैविक, तो खेती करते समय आपको कोई चीज़ आप जैविक तरीके से इस्तेमाल करेंगे।
जी जी।
लेकिन ये कि आप ये कहें किसी से जाकर के कि हमको जैविक बीज चाहिए, तो ये संभव नहीं है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ,
तो अगर जैविक है, अब हमारे पास गेहूं है तो उसका मार्केटिंग कहाँ करें?
देखिए ऐसा है, सरकार ने जैविक खेती के कुछ रेट्स बढ़ा दिए हैं,
हाँ हाँ हाँ।
तो जहां आप सामान्य गेहूं बेचने जाएंगे वहां जैविक खेती का जो आप गेहूं ले जाएंगे पैदा किया हुआ, तो वहां आपको, लेकिन उससे पहले ये ज़रूरी है कि जैविक खेती का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं तो आप ये कहेंगे कि हमारा जैविक खेती का गेहूं है, कोई लेने को तैयार नहीं होगा।
जी। जी जी। जी जी जी।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए। सर, जैसे कि जैविक तरीके से अगर कोई खेती करते हैं तो उसमें भी क्या बीज का शोधन होता है?
देखिए, बिल्कुल खेती उसी तरीके से होती है, हम पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं करते, बस, और अंतर कुछ नहीं है।
जी। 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 तो दोस्तों, इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, प्रदीप जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो, प्रदीप जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
जी, मैं राजमा के बारे में पूछना चाह रहा था जी।
जी।
जी जी।
राजमा की जो खेती की बात है, राजमा बहुत ही उर्वरा स्तर वाली ज़मीन में करना चाहिए, उससे पैदावार अच्छी मिलती है, नंबर एक।
हाँ जी। ज़मीन तो जी बहुत अच्छी है हमारी।
हाँ, अब दूसरा ये है कि बीज अगर आपको राजमा का लेना है तो आप कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ जी। मैं जी जिला हापुड़ गढ़ मुक्तेश्वर से बोल रहा हूँ जी।
अच्छा, तो देखिए बहुत ही पास में आपके भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा इंस्टीट्यूट है।
जी। हाँ जी, दिल्ली में है जी।
और हाँ, और उसका हापुड़ में भी दुकान है, ये बता दूं मैं आपको।
हापुड़ में जी।
हापुड़ में जो बीज की आपकी जो गवर्नमेंट की दुकान है वो आईआरआई का बीज बेचती है,
जी। जी।
तो वहाँ से आप ले सकते हैं। ये आपको राजमा के पूसा इंस्टीट्यूट के बीज मिल जाएंगे, वो बहुत अच्छे बीज हैं आपके।
जी जी जी। और इसका टाइम क्या है बोने का?
देखिए ये खरीफ की फसल है,
जी।
इसको जो है आप जुलाई अगस्त में लगाएंगे। जैसे सोयाबीन लगाते हैं वैसे ही राजमा भी लगाते हैं।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए।
जी ओके जी।
सर राजमा की खेती जो है वो हमारे देश में कहाँ कहाँ सबसे ज़्यादा होती है?
देखिए राजमा की खेती सबसे ज़्यादा आपका जो है ये आपका राजस्थान है, इसमें राजमा होता है।
जी।
हरियाणा, पंजाब और यूपी, ये सब इनमें सब में राजमा की खेती होती है।
जी। जी। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से जो राजस्थान में रहते हैं, सुशील जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो।
हाँ।
हेलो, सुशील जी से बात हो सकती है?
हाँ जी, सुशील जी बोल रहे हैं।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
हाँ, मेरे चने में क्या है कि ढाई महीना से ऊपर हो गया सत्तर दिन से।
जी।
तो उसके अंदर अभी फलियां कब शुरू होगी और मतलब फूल कब आने शुरू होंगे?
अच्छा देखिए ऐसा है, चने में 45 दिन से लेकर के 60 दिन के अंदर फूल आ जाना चाहिए।
लेकिन आया नहीं सर।
हाँ वही मैं बता रहा हूँ आपको, और आप कह रहे हैं कि 75 दिन हो गए अभी फूल नहीं आया है। देखिए एक कारण तो ये हो सकता है कि चना आपका ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ गया है, ऐसा कुछ है?
हाँ जी। ज़्यादा तो नहीं बढ़ा हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ फीट है।
हाँ तो देखिए ऐसा है, हो सकता है कि अभी उसमें चना में फूल देर में आए, वैसे आ जाना चाहिए 45 से 60 दिन के बीच में।
वैरायटी ये पंद्रह सौ इक्यासी है गणगौर।
हाँ तो उम्मीद करिए कि आएगा, फूल आएगा।
और ये स्प्रे वगैरह कभी कोई कौन कर, करें क्या कोई फंगिसाइड वगैरह?
नहीं देखिए स्प्रे करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
और अगर आपको स्प्रे करना ही है तो आप इस पर, अगर आपका चना जो है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है,
हाँ जी। नहीं इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा हुआ है।
हाँ, तो उसमें आप एक काम ये कर सकते हैं कि एक परसेंट बोरान का स्प्रे कर सकते हैं बस।
इसमें कोई नुकसान तो नहीं है?
नहीं, नुकसान तो कुछ भी नहीं होगा, लेकिन चने में आएगा फूल ज़रूर आएगा, आप चाहे स्प्रे करें या ना करें।
एक सर मेरे दो तीन बीघा के अंदर क्या है कि ये थाईमेट वगैरह डाल दिया किसी ने,
देखिए ऐसा है, फोरेट जो है वो तो आपको दीमक मारने के लिए होता है, तो आपने फोरेट डाला ही क्यों?
वो किसी ने गलती से डाल दिया।
खैर उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, चना पीला पड़ गया तो थोड़ा उसका बाद में ठीक हो जाएगा। फोरेट का इफेक्ट जो है वो पौधे पर ज़्यादा नहीं पड़ता है।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए।
ठीक है सर।
तो दोस्तों फिलहाल यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर्स से और देंगे उनके सवालों के जवाब। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।
इसके बारे में कहाँ से प्लांट मिलेंगे, कहाँ से बेचना पड़ेगा, कहाँ पे?
देखिए पहले तो एलोवेरा की आपको वैरायटी बता दूं आपको।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में। दोस्तों इस कार्यक्रम में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो आइए अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले कॉलर से जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो,
हाँ जी मैम बोलो।
अजय जी बात कर रहे हैं?
जी बोलो।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी ma'am good morning, good afternoon.
जी गुड मॉर्निंग सर, आपका सवाल आया था।
हाँ जी हाँ जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
इसके बारे में कहाँ से प्लांट मिलेंगे, कहाँ से बेचना पड़ेगा, कहाँ पे? मैं फैजाबाद बोल रहा हूँ, फैजाबाद यूपी से।
जी।
देखिए पहले तो एलोवेरा की आपको वैरायटी बता दूं आपको जो आपको लगानी है, एलो इंडिका और एलो फेरेक्स।
हाँ जी अंकल, हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ठीक है सर।
अच्छा, अब इसको कहाँ से आप प्राप्त करेंगे? तो आप चूँकि फैजाबाद के रहने वाले हैं तो आप लखनऊ में इसका अनुसंधान संस्थान है कुकरैल में,
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ठीक है। जी।
लखनऊ में इसका आयुर्वेद संस्थान है कुकरैल में।
अच्छा जी।
हाँ, वहाँ से आप जितना भी लेना चाहें एलोवेरा की वैरायटी सब मिल जाएंगी आपको, और जितनी मात्रा में आप चाहेंगे उतनी पौध मिल जाएगी।
अच्छा सर, इसका बेच इसका जो वो इनको इनका बेचने का कोई एग्रीमेंट होता है वहाँ, वो वो करेंगे क्या, बात करना पड़ेगा?
कोई एग्रीमेंट नहीं है। देखिए ऐसा है, वो औषध संस्थान वाले जो हैं वो ख़रीदते नहीं हैं, बल्कि बस सिर्फ ये है कि उस पर वो अपना रिसर्च करते हैं और रिसर्च करके अच्छी वैरायटीज निकाल के देते हैं बस।
नहीं, मैं भी ये भी पूछना चाहता हूँ सर जी।
नहीं, मार्केटिंग के लिए सर।
हाँ हाँ
मार्केटिंग के लिए तो आपको कॉस्मेटिक्स फैक्ट्रीज हैं, उनसे आपको संबंध स्थापित करना पड़ेगा।
हाँ जी, हाँ जी, बस बस
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए।
ठीक है मैम, ओके।
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, राम आशीष जी से, जो कि bihar के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, राम आशीष जी बात कर रहे हैं।
हाँ हेलो सर, नमस्ते।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
यस मैडम, बोलिए मैडम।
सर आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मेरा सवाल है मैडम कि मेरा टमाटर में बहुत सारा घास हो गया है, इसे कैसे ख़त्म किया जाए दवा के द्वारा?
जी
देखिए, अगर आपके टमाटर में घास है तो सबसे पहले तो आप ये बताइए कि टमाटर लगाया कब था, कितने दिन का टमाटर हो गया है?
यस सर। टमाटर लगभग पैंतीस दिन का हो गया है सर।
पैंतीस दिन का टमाटर हो गया है। अब उसमें घास कौन सी है ये बता दीजिए।
घास सर अभी छोटा छोटा जम रहा है और अथी बनमटर टाइप का है।
नहीं देखिए, दूब घास है या हिरनखुरी है या प्याजी है, कौन सा मतलब खरपतवार है, तो उसी हिसाब से मैं आपको दवा बता दूं।
धूप नहीं है सर, खर पतवार पतला पतला नहीं होता उस उसी सब है।
अच्छा, तो देखिए ऐसा करिए, टू फोर डी,
Two four D
हाँ एक दवा आती है two four D sodium salt.
sodium side.
हाँ, और इस बात का ध्यान रखें कि देखिए इसकी मात्रा को ज़्यादा ना होने दें। 625 ग्राम को लेकर के आप 600 से 800 लीटर पानी में घोलें और जो आपने लाइन से लाइन में लगा रखा होगा तो उस बीच लाइन में जहाँ खरपतवार है उसके ऊपर ही इसको डालें।
जी सर। और टमाटर का पौध पर पड़ने से कोई दिक्कत होगा सर?
टमाटर के पौधे को आप को, कोशिश यही करिएगा कि बचा करके उसको पूरा भिगोइएगा नहीं, लेकिन अगर थोड़ा बहुत पड़ जाएगा तो कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा।
सर और
जी।
और या फिर सबसे अच्छा तरीका यह है कि खुरपी से निकालिए।
सर हाँ सर है वो तो है, लेकिन बहुत खर्चा ना पड़ेगा सर उसमें।
तो ठीक है, तो फिर आप दवाई डालिए।
डी फोर डी ना बोले सर।
देखिए ऐसा है, जो आपकी नोजिल है, जो आप छिड़काव करने वाली मशीन की जो नोजिल है, फ्लैट नोजिल, उसको लगा करके और आप बीचा बीच में जहाँ पर खरपतवार है उस ठीक खरपतवार के ऊपर डालते चले जाइए, कोई नुकसान नहीं होगा।
हाँ सर। जी सर। और सर थोड़ा सा और है टमाटर में उजलापन हो, माने पूरा हरा रंग का नहीं होते जा रहा है।
अच्छा, तो एक परसेंट आप इस यूरिया का घोल बनाइए उसको आप एक परसेंट का, यानी एक परसेंट का मतलब हो गया आपका दस ग्राम एक लीटर पानी में, और उसका छिड़काव कर दीजिए।
सौ लीटर में एक के जी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल हमसे पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ हमारे अगले कॉलर है पंकज पाल जी, जो कि उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में रहते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो
हेलो
पंकज पाल जी बात कर रहे हैं?
जी अंशु मैडम, हम ही बात कर रहे हैं, पंकज।
नम, नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी नमस्ते, पहचान है आपको।
सर आपका सवाल आया था।
जी
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
मैडम दो सवाल ये था कि एक है हैचर मशीन लेनी थी दो सौ अंडों की, तो वही पूछ रहे हैं कि अंडे से जो चूजे निकलते हैं उसको हैचर
हाँ देखिए, ऐसा है, चूजे की मशीन, इंक्यूबेटर और हेजिंग मशीन आती है।
जी।
पहले आपको सर्टेन टेम्परेचर पर इंक्यूबेटर में रखना पड़ता है और उसके बाद फिर हैचिंग मशीन होती है, उसमें रखना पड़ता है, उसके बाद चूजे अपने आप निकलते हैं।
जी।
तो ये मशीन आप जो है आप नेट पर चले जाइए और वहाँ से आप नेट पर आपको मालूम हो जाएगा कि ये मशीन कहाँ से मिलेगी।
जी।
जी सर कोई और सवाल?
Thank you.
जी सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Green TV.
देखिए, लहसुन की जानकारी लेने से पहले सबसे पहले आपको सिलेक्शन करना है प्रजाति, अच्छी प्रजाति का।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में। दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, Wahid Patel जी से, जो कि कर्नाटका के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। Hello
Hello madam,
Wahid Patel ji बात कर रहे हैं?
जी जी
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
बोलिए मैडम।
सर आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
जी वो लाइसेंस के लिए।
सर लहसुन के बारे में आप जानना चाहते हैं?
जी जी।
जी
देखिए, लहसुन की जानकारी लेने से पहले सबसे पहले आपको सिलेक्शन करना है प्रजाति, अच्छी प्रजाति का।
जी। हाँ। जी।
तो उसमें आपका पहली वैरायटी है एग्री फाइंड वाइट, दूसरी है यमुना सफ़ेद, और एक और नई वैरायटी है यमुना सफ़ेद जी फिफ्टी।
जी।
ये वैरायटीज जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी उपज देने वाली हैं और इनमें बीमारियां भी कम लगती हैं।
जी जी।
अब बात आती है कि इसको हम बुवाई कब करें, तो इसकी बुवाई का सूटेबल टाइम जो है वो है नवंबर।
जी।
और इसकी जो कलियां हैं वो लगाई जाती हैं। कलियां लगाते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इसका जो नुकीला सिरा है वो ऊपर रहना चाहिए और जो चौड़ा सिरा है वो नीचे जाना चाहिए, उल्टा ना लगे।
जी। हाँ। जी। जी जी जी।
खेत की तैयारी करते समय 250 क्विंटल से लेकर 300 क्विंटल गोबर या कंपोस्ट की खाद खेत में मिलाकर के अच्छी तरीके से, और 120 किलो नाइट्रोजन, 60 किलो फास्फेट्स और 40 किलो पोटास, जिसमें से आप 60 किलो आप नाइट्रोजन रोक लेंगे, बाकी सब अंतिम खेत की तैयारी पर डाल देंगे।
जी। जी। जी जी।
जब आपका 15 दिन का लहसुन हो जाएगा तो जो बचा हुआ सा, 60 किलो आपने जो नाइट्रोजन बचा रखी है उसमें के 30 किलो नाइट्रोजन की आप टॉप ड्रेसिंग करके सिंचाई करेंगे।
जी। जी जी। एकड़ को कितना आता था बीज?
और हाँ देखिए ऐसा है, ये एकड़ जो है 2.5 एकड़ बराबर एक हेक्टर होता है।
जी।
हाँ, तो अब इसमें जो है दूसरा जो बचा हुआ शेष रह गया 30, उसको आप 45 दिन पर डालेंगे।
जी, एक एकड़ में कितना निकलता है लहसुन?
देखिए ऐसा है, 2.5 एकड़ बराबर होता है एक हेक्टर। तो आप ये समझ लीजिए अगर हमको डालना है 120 हेक्टर में डालना है तो आप समझ लीजिए कि हमको 45 करीब जो है 45 से 50 किलो एकड़ के लिए आ जाएगा। 120 अगर नाइट्रोजन है तो 45 हेक्टर उसके लिए एकड़ के लिए हो जाएगी।
जी, एकड़ को कितना होना बीज कितना?
इसका जो बीज है वो मात्रा है 500 से 900 किलोग्राम।
जी जी।
और ये कलियां हैं इसकी, जो जब लहसुन की उसके गांठ को तोड़ेंगे तो कलियां अलग अलग निकाल लेंगे, ये 500 से 900 ग्राम होनी चाहिए।
जी। जी, वो एक एक एकड़ में कितना निकलता है?
देखिए मैं बता दूं आपको, एक बीघा होता है तो 5 बीघा अगर आपने लिया तो आपका हो गया एक एकड़,
जी।
और 2.5 एकड़ लिया तो आपका हेक्टर हो गया, और एक हेक्टर में होते हैं 25 बीघा।
जी जी। आप मतलब ये बीज मिलता है मैडम?
देखिए लहसुन तो आप मंडी से अच्छा से अच्छा लहसुन जो है मंडी से आप ले सकते हैं वैरायटी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। सर लहसुन की खेती किस समय में कर सकते हैं?
देखिए नवंबर में कायदे से लगा देना चाहिए। अगर नवंबर में नहीं लगा है और लेट अगर हो गया तब भी दिसंबर के फर्स्ट वीक में तो लग ही जाना चाहिए।
जी। जी, मैं यानी कि इस समय में लहसुन की खेती नहीं कर सकते।
हाँ, अब अब लहसुन की खेती अगर हम इस वक्त करते हैं तो टेम्परेचर आगे चल कर के जब तक पकने का टाइम होगा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो उसमें फिर उसकी गांठ छोटी पड़ेगी।
हम्म। जी, तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, संजय कुमार जी से, जो कि मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो,
हेलो।
संजय कुमार जी बात कर रहे हैं?
हाँ बोल रहा हूँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से। सर आपका सवाल आया था।
हाँ। हाँ, ये जानकारी लेना था मैडम कि सात एकड़ लगभग ज़मीन है, तो कैसे मतलब कैसे वो करें कि अच्छी फसल वगैरह हो टाइम पर, क्या क्या करना चाहिए?
जी
देखिए, धान जिस खेत में करते हैं, सबसे पहले गर्मी की जुताई करके खेत को छोड़ देना चाहिए।
जी सर। जी जी।
और अच्छा होगा कि गर्मी के दिनों में ही अगर सिंचाई के साधन हैं तो हरी खाद में सनई या ढेंचा बो करके 45 दिन में उस ज़मीन में गला देना चाहिए।
जी सर।
अब उसके बाद जब हमको धान लगाना है तो उसकी नर्सरी हमें पहले तैयार करनी है।
हाँ।
तो एक हेक्टर में अगर आप 30 किलो से लेकर के 40 किलो धान की नर्सरी तैयार करते हैं तो वो 10 हेक्टर के लिए हो जाती है।
अच्छा।
आप जब उसकी रोपाई करेंगे तो इस बात का ध्यान रखें कि उसमें आप गोबर की खाद, अगर हरी खाद का इस्तेमाल कर लिया तो फिर गोबर की खाद देने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
120 kilo nitrogen, 60 kilo phosphate, 40 kilo potash, 25 kilo zinc sulphate, 25 kilo ferrous sulphate, इतना इस्तेमाल करेंगे।
हाँ।
जिंक सल्फेट और फेरस सल्फेट जो है ये बीमारियां नहीं लगने देता है।
जी जी।
हाँ, जो कि खैरा की एक बीमारी होती है, खैरा डिजीज, जिसमें पौधा बढ़ता ही नहीं है, तो ये जिंक की कमी से होती है।
हाँ। ये क्या स्टार्ट में शुरू में डालना पड़ेगा सर?
हाँ, ये सब आप जो है, जो नाइट्रोजन सारा सारा हमने जो बताया उसमें से नाइट्रोजन आधी बचा के रखेंगे।
जी जी।
रोपाई के फिर जब 20 दिन जब हो जाएंगे तब बची हुई जो आपकी जो हमने बचा के रखी है उसमें कि आधी आप जो है उस समय टॉप ड्रेसिंग कर देंगे नाइट्रोजन का, और फिर 45 दिन पर दूसरी टॉप ड्रेसिंग कर देंगे।
अच्छा।
हाँ, समय समय पर अगर कोई रोग या कीट लगता है तो उसके उपचार करेंगे।
हम्म। जी सर।
जी सर, कोई और सवाल?
नहीं ठीक है मैडम, thank you.
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, ये सवाल हमसे पूछने के लिए। सर आजकल जो है वो खेती में लोगों का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ रहा है, तो अगर खेती कोई करना शुरू करना चाहता है तो वो कैसे कर सकता है, कहाँ से ट्रेनिंग ले सकते हैं?
देखिए, खेती की ट्रेनिंग लेने के लिए जो उन्नतशील कृषक कर रहा है, अगर गांव में उसी की देखा देखी अगर हम करने लगे तो वही एक बहुत बड़ी ट्रेनिंग है, क्योंकि उसको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता है।
जी। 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 जी।
और वैसे जो है, जो हमारे कृषि विश्वविद्यालय हैं उनमें भी ट्रेनिंग दी जाती है, और कृषि विज्ञान केंद्र जो तहसील स्तर से लेकर के जो उप संभागीय कृषि प्रसार अधिकारी हैं और कृषि विज्ञान केंद्र जो जिला स्तर पर हैं, इनके सबके यहाँ जो है प्रशिक्षण दिया जाता है अगर किसान चाहे तो।
एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। जी। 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 जी सर, आपने बहुत उपयुक्त जानकारी दी है हमारे सभी कॉलर्स को। आप हमारे स्टूडियो में आए और आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी धन्यवाद।
तो दोस्तों, इसी के साथ अगर आप भी खेतीबाड़ी या पशुपालन से जुड़े हुए सवाल कोई पूछना चाहते हैं तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।